नमस्कार, मैं हूं Uttam Mukherjee, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर।
allauddin khan सरोद वादक। भारतीय संगीत को श्रीवृद्धि में ustad allauddin khan का सहयोग अविस्मरणीय है। आपका संपूर्ण जीवन संगीत कला के लिए समर्पित था। आपके पिता साधु खां भी संगीत के अनन्य प्रेमी तथा त्रिपुरा दरबार के प्रसिद्ध रबाब वादक उस्ताद काजिमा अली खां के शागिर्द थे। फलस्वरूप बालक allauddin को शैशव काल से ही सांगीतिक वातावरण मिला। आठ वर्ष की आयु में ही इन्हें ताल व स्वर का अच्छा ज्ञान हो गया। इसी समय allauddin khan को कलकत्ता जाकर संगीत सीखने की धुन सवा हुई और किसी न किसी प्रकार ये कलकत्ता पहुंच ही गए। वहां पहुंचकर आप हाबू दत्त से फिडिल, लोबो मास्टर से स्टाफ नोटेशन तथा एक अन्य उस्ताद से शहनाई वादन सीखा। पंद्रह वर्ष की उम्र होने तक आपका संगीत ज्ञान काफी अच्छा हो गया था। स्टाफ नोटेशन पढ़कर ये आसानी से अपने साज बजाने लगे। एक दिन संयोगवश मुक्तागाछा में रामपुर के सरोदनवाज उस्ताद अहमद अली का सरोदवादन इन्होंने सुना और उस पर आसक्त हो गए तथा अहमद अली के शागिर्द बनकर सरोद सीखा। तत्पश्चात आप उत्तर प्रदेश की रियासत रामपुर में आए। रामपुर उन दिनों संगीत का प्रसिद्ध केंद्र था। यहाँ के नवाब लोग संगीत के मर्मज्ञ व अनन्य प्रेमी तथा उस्ताद वजीर खां के शागिर्द थे। उस्ताद वजीर खां संगीत के महान कलाकार थे। बड़ी कठिनाई से नवाब साहब की सिफारिश पर इन्हें वजीर खां का शिष्यत्व प्राप्त हुआ। कई वर्षों की सेवा शुश्रूषा तथा इनकी ग्राह्य शक्ति को परखकर उस्ताद ने allauddin khan को संगीत की उच्च स्तरीय शिक्षा प्रदान की। शिक्षा पूर्ण होने के उपरांत उस्ताद की ओर से इन्हें अपनी कला के प्रदर्शन की आज्ञा भी मिल गई। आथ ये भ्रमण पर निकल पड़े। कुछ दिनों कलकत्ता रहे, तत्पश्चात स्थायी रूप से एक सौ पचास माहवार की नौकरी पर मैहर रियासत में रहने लगे। यहाँ के राजा व्रजनाथ भी बाकायदा इनके शिष्य बन गए। यहाँ इन्होंने मैहर बैंड की स्थापना भी की। निष्कर्षतः ustad allauddin khan ऐसे संगीत ऋषि थे जिन्होंने मुक्त हृदय से शिष्यों को सिखाया। फलस्वरूप अली अकबर, रविशंकर, पुत्री अन्नपूर्णा, अली अहमद, तिमिर बरन, इंद्रनील, आशीष खां, पन्नालाल घोष, वीरेंद्र किशोर राय चौधरी, शरण रानी तथा ज्योतिन भट्टाचार्य जैसे संगीतकार भारतीय संगीत जगत को प्राप्त हुए।
ustad allauddin khan धार्मिक प्रवृत्ति के दयालु, दृढ़ एवं कठोर संगीत शिक्षक थे। अनुशासनहीनता आपको कतई बर्दाश्त नहीं था। आपका जन्म त्रिपुरा जिले के शिवपुर गांव में सन एक हज़ार आठ सौ इक्यासी ईस्वी में हुआ था। कुछ लोग सन एक हज़ार आठ सौ बासठ भी मानते हैं। छह सितंबर एक हज़ार छह सौ बहत्तर को आपका देहावसान हो गया। धन्यवाद। हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।